नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। बारिश के मौसम में बर्ड्स को सॉफ्ट डाइट क्या देनी चाहिए और सॉफ्ट डाइट देने का क्या तरीका है? देखिए, आपको पता है कि जो सॉफ्ट डाइट होती है बर्ड्स के लिए काफ़ी हेल्दी होती है और इसको देने से बर्ड्स की सेहत काफ़ी ठीक होती है। दूसरा, सॉफ्ट डाइट देने से क्या है, जो छोटे baby chicks होते हैं इस टाइम में, क्योंकि ब्रीडिंग में आपके बॉक्सेस में काफ़ी छोटे-छोटे बच्चे भी होंगे, तो ऐसे में यदि हम उनको सॉफ्ट डाइट बर्ड्स को देते हैं और वही डाइट आपके बर्ड्स अपने छोटे बच्चों को खिलाते हैं तो उनकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होगी और बर्ड्स भी आपकी हेल्दी रहेंगे। यानी बर्ड्स भी आप कह सकते हैं अच्छा खाना यदि आपके छोटे बच्चों को मिल रहा है तो उसमें मॉर्टेलिटी होने की चांसेस भी बहुत कम रहते हैं, यानी आपके सारे के सारे जो बच्चे हैं सर्वाइव करने की पॉसिबिलिटी अधिक रहती है। अब बात आती है कि सॉफ्ट डाइट में क्या-क्या दे सकते हैं। आपको पता है सॉफ्ट डाइट का मतलब वो है, वो डाइट जैसे कि जिसको कि हम जितने भी जैसे सीड्स वगैरह होते हैं। अब सॉफ्ट डाइट में क्या होता है, जैसे काले चने होते हैं, आप इसको रात भर पानी में भिगो करके इसको अंकुरित करके और बर्ड्स को यदि आप खाने को देते हैं, यानी जो चीज़ भीग गई है और सॉफ्ट हो गई, नरम हो गई है, और अंकुरित होने से क्या होता है, आप उसमें देखते हो कि काले चने के अंदर अंकुरित जब निकल जाता है तो उसमें क्या होता है, प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स होता है। अब प्रोटीन का सोर्स होने के साथ साथ जब बर्ड्स इसको खाता है और खा करके अपने बच्चों को फीड कराता है तो ऑटोमेटिक प्रोटीन क्या है, बिल्डिंग ब्लॉक्स है, यानी शरीर की मजबूती के लिए प्रोटीन चाहिए होता है। और आपका बर्ड जब ये सॉफ्ट डाइट रात भर भीगे हुए चने आपने आपसे खाता, बच्चों को खिलाता, तो दोनों के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। अब बर्ड्स इससे काफ़ी हेल्दी रहते हैं। अच्छी डाइट यदि बर्ड्स को मिलती है तो ऑटोमेटिक बर्ड्स का इम्यूनिटी सिस्टम भी अंदर से बिल्टअप होता है। दूसरा, सॉफ्ट डाइट में आप क्या दे सकते हो, आप अंकुरित लोबिया आपने देखा होगा, लोबिया को पानी में भिगो करके यदि अपने बर्ड्स को देखते हैं, आपको पता है कि जो लोबिया होता है ये पल्सी दालों के अंदर आता है। इसके अंदर जो इसकी जो इंग्रेडिएंट्स देखेंगे, इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, ये सब चीज़ें जो है बहुत अधिक मात्रा में होती है। यदि हम इसको पानी में भिगो करके, यदि इसको दो दिन हम अंकुरित करके वो पानी से साफ करके अपने बर्ड्स को खाने को देते हैं, इससे अच्छा सॉफ्ट डाइट आपके लिए बर्ड्स के लिए नहीं हो सकता। कई बार क्या होता है, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम खाने में नहीं दे पाते हैं और इसके अंदर वो सारी चीज़ें मौजूद होती हैं जो कि बर्ड्स की सेहत के लिए अच्छी होती है। यदि आप अपने बर्ड्स को एक अच्छा न्यूट्रिशन देते हो, देखिए सॉफ्ट डाइट तो एक वर्ड्स हम टेक्निकल यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि इसके अंदर जो क्वालिटी है, इसके अंदर जो गुण है, वो आपको बर्ड्स को कितना फ़ायदा पहुंचाते हैं। इसमें क्या है, एक तो आपको पता है कि बर्ड्स के कलर्स कभी भी फेड नहीं होंगे, मतलब उनके शरीर को जो जो प्रोटीन्स, विटामिन, अमीनो एसिड्स होते हैं, ये सब चीज़ें इन चीज़ों में मौजूद होती हैं। बर्ड्स का हेल्दी रहना, उसके फेदर्स के कलर का मेंटेन रहना, उसकी activity, physical activity as such बने रहना, बर्ड्स में बोन से रिलेटेड किसी प्रकार के डिफॉर्मिटीज ना आना, यानी ये सब चीज़ें कब है, जब अपने बर्ड्स को एक हेल्दी डाइट दे रहे हो। तो ये हेल्दी डाइट्स में दूसरा ऑप्शन है, आप लोबिया को पानी में भिगो करके अंकुरित करने बर्ड्स को दीजिए।
हरे मूंग होते हैं, साबुत वाले जो मूंग होते हैं, ये भी बर्ड्स के लिए एक अच्छा सॉफ्ट डाइट होता है। इसमें क्या है, बर्ड्स को रात भर मूंग को भिगो करके रखिए, उसको सुबह उठ करके एक कपड़े में पोटली में लपेट करके रख दीजिए। अगले 12 घंटे 24 घंटे उसको पानी में ऐसे पोटली में कर रहने दीजिए। आप देखेंगे कि उसमें अंकुरित हो जाएगा आपको जो मूंग है। ये जो डाइट है इसको फिर उससे नेक्स्ट डे आप उसमें बर्ड्स को सॉफ्ट डाइट के तौर पर आप यूज़ कीजिए। ये बर्ड्स के लिए सबसे अच्छा हेल्दी होता है। प्रोटीन्स, विटामिन, मिनरल्स, हमारा जो मेन पर्पज़ है सॉफ्ट डाइट देने का सिर्फ ये है कि इस टाइम में बर्ड्स को एक अच्छा न्यूट्रिशन चाहिए होता है, क्योंकि बारिश में क्या है, इस मौसम में बदलाव होता है और बदलाव होने से क्या है, बर्ड्स की इम्यूनिटी ऑटोमेटिक अच्छी डाउन जाती है। हमें उसकी इम्यूनिटी को बिल्ड करना है और एक उसको अच्छा भोजन देना है, क्योंकि अच्छा भोजन बर्ड्स की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, उसको बीमारियों से बचाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और ये चीज़ें जो है दवाइयों के बजाय यदि अच्छा पौष्टिक भोजन अपने बर्ड्स को खाने के लिए प्रोवाइड करते हैं तो हमारे बर्ड्स हमेशा हेल्दी बने रहेंगे। आप अपने बर्ड्स को सॉफ्ट डाइट के तौर पर आप क्या दे सकते हैं, आप ब्राउन ब्रेड आती है, ब्राउन ब्रेड को सुखा करके आप रख लीजिए। सुखा करके सूखने के बाद क्या है, ब्राउन ब्रेड को आप कद्दूकस करके आप उसका पाउडर फॉर्म में बना लीजिए। उसमें आप एक बॉयल्ड एग ले लीजिए। बॉयल्ड एग का केवल वाइट पोर्शन आपने लेना है, उस वाइट पोर्शन को कद्दूकस करके रख लीजिए। ब्रेड और जो वाइट पोर्शन है इन दोनों को मिला करके आप अपने बर्ड्स को खाने के लिए दीजिए। छोटे बच्चों के लिए, बर्ड्स के लिए सॉफ्ट डाइट में इससे अच्छा कॉम्बिनेशन आपको नहीं मिलेगा। ईजिली डाइजेस्ट है, पैलेटेबिलिटी बहुत अच्छी है, यानी आप जैसे ही आप रखेंगे रखते ही आपके बर्ड्स आप इसको एकदम से खाना खाना शुरू कर देंगे और आप देखेंगे कि आपके बर्ड्स की जो सेहत दिन प्रतिदिन गिरती जा रही थी, उनका वेट डाउन होना शुरू हो गया। ये सॉफ्ट डाइट देने से आपके बर्ड्स कितने हेल्दी होंगे, उनका जो वेट एकदम से डाउन हो अप होना शुरू हो जाएगा। बर्ड्स के वेट में भी अचानक से देखेंगे कि इस प्रकार का खाना देने से, यानी एक अच्छा हेल्दी न्यूट्रिशन यदि आपके बर्ड्स को मिल रहा है तो उनका वेट भी जो है ऑटोमेटिक अपने आप बूस्टअप होना शुरू हो जाएगा, इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। तो ये पाँच छः चीज़ें हैं जो कि आप सॉफ्ट डाइट के तौर पर आप अपने बर्ड्स को दे सकते हैं। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया कि कैसे छोटे बच्चों को हम सॉफ्ट डाइट दे सकते हैं और सॉफ्ट डाइट देने का तरीका क्या है। जब भी कभी सॉफ्ट डाइट देते हैं, कोशिश कीजिए देने का तरीका यह है कि जब आप उसको बर्ड्स के सामने रखते हैं, डेढ़ से दो घंटे से ज़्यादा बर्ड्स के सामने आप उसको खाने के लिए मत रखिए, क्योंकि वो पहले से ही गीली है, नमी है और इस बारिश के मौसम में मॉइस्चर भी ज़्यादा है। तो उसका सही देने का तरीका कि दो घंटे बर्ड्स के सामने रखिए, दो घंटे बाद आप उसको हटा दीजिए। यदि दो घंटे से ज़्यादा हम बर्ड्स के सामने रखते हैं तो ऑटोमेटिक क्या है, मॉइस्चर और ह्यूमिडिटी ज़्यादा होने की वजह से उसी के अंदर जो ऑटोमेटिक बैक्टीरिया होना शुरू हो जाता है। और कई बार क्या होता है, लंबे टाइम तक यदि बर्ड्स उसको खा लेता है रखे हुए को, तो उसमें बैक्टीरिया ग्रो होने से फ़ायदा पहुंचाने के बजाय बर्ड्स को उल्टा नुकसान पहुंचाना शुरू होता है। इसलिए सॉफ्ट डाइट देने का सिर्फ एक ही तरीका है, जब भी आप दीजिए दो घंटे से ज़्यादा बर्ड्स के सामने नहीं होना चाहिए, उसके बाद तुरंत आप उसको हटा लेना चाहिए। बाकी बर्ड्स के लिए सबसे अच्छा हेल्दी और न्यूट्रिशन डाइट सॉफ्ट डाइट में यही सब चीज़ें हैं। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया बर्ड्स को सॉफ्ट डाइट कैसे देना है, देने का क्या सही तरीका है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।